हेलो दोस्तों मैं हूँ सत्या, स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल दे सीक्रेट हिंदी में, तो चलिए जानते हैं आखिरकार रूस और युक्रेन के बीच लड़ाई का जड़ क्या है, और क्या चाहता है रूस, रूस और युक्रेन के बीच लड़ाई को समझने से पह युक्रेन की सामाएं उत्तर पूर्व और पूर्व में रूस, उत्तर पश्चिम में बेलारूस, पश्चिम में पोलेंड और स्लोवाकिया और दक्षन पश्चिम में हंगरी और रूमानिया से लगती हैं। अब युक्रेन और रूस के बीच लड़ाई की जड़ क्या है उ सीधे शब्दों में रूस नहीं चाहता कि युक्रेन की ताकत बढ़े या वह पश्चिमी देशों के साथ बहतर संबंद बना पाए। इसे लेकर युक्रेन की जनता भी दो भागों में बंटी है। युक्रेन के राश्ट्रवादी लोग रूस की चाया से बाहर आने और पश्चिमी देशों का हिस्सा बनने की पैर भी करते हैं। वहीं युक्रेन के भीतर रूस से खुद को जोड़ कर देखने वाले लोग इसके पक्षमे नजर नहीं आते हैं। ऐसे में स्थिती और भी जटिल हो गई है। तो दोस्तों अब चलिए जानते हैं आखिरकार रूस चाहता क्या है। दोस्तों रूस नहीं चाहता कि युक्रेन पश्चिमी देशों से अच्छे संबंध रखे या नेटो नॉर्थ अट्लांटिक ट्रीटी और्गनाइजेशन का सदस्य बने। अमेरिका और ब्रिटेन समेट दुनिया के 30 देश इस संगठन के सदस्य हैं। नाटो का सदस्य होने का मतलब है कि अगर सगंठन के किसी भी देश पर कोई तीसरा देश हमला करता है तो सभी सदस्य एक जुट होकर उसका मुकाबला करेंगे। रूस का कहना है कि अगर नाटो की तरफ से युक्रेन को मदद मिली तो उसका अंजाम सबको भुगतना होगा। आशा करता हूँ आप बेहितर से समझ पाए होंगे। मिलते हैं एक और वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।